हाई गाइस दिस हुसेन मीमन हीर और आप सुन सकते हैं बैक ग्राउंड में अगर कुत्तों के रोने की आवाज आ रही है तो जी हाँ मेरा ये विडियो गली के कुत्तों पे है यानि एस्ट्रे डॉक्स पे है जिनका कोई मालिक नहीं होता और इनकी तादात रोजाना बढ़त ही जा रही है कल तक चार कुत्ते थे तो जो है अभी दो तीन महीने के अंदर अची अट डस कुत्ते ओगए हो गये है और हर 30-40 कदम पे आप देखो तो अलग अ다 कुत्तों की गेंग है ये एयरिया वाले कुत्ते अगर आपको पहचानते हैं तो आप 30 सबीस तीस कदम चलके जाओगे तो वहां नए कुत्तों की गैंग मिलेगी जो आपको देखके भौकना शुरू कर देते हैं बच्चे गलियों में खेलते हैं बूड़े आते जाते हैं हाथ में से थैली छीन लेते हैं और जो गंदगी होती है कचरे की जैसा मान लो किसी ने कचरे के अंदर जो है गंदे डाइपर्स डाले हैं बच्चों के वो ये कुत्ते घसीट के लागे बिल्डिंगों के आगे फेक देते हैं या किसी भी तरीके के कोई गोश का तुकड़ा हो गया, कुछ भी हो गया, कचरे में फेकावा है, वो ये खीच-खीच के लाके लोगों के घरों के आगे डाल देते हैं, और सिर्फ वही नहीं बलके पूरी-पूरी थैलियां उठा के पार्टी मनाते हैं, किसी के भी घर के बारादा नुक्सान हो रहा है, उनको बेवजा डबल सफाऎ करनेजा हैं और इन कुटों से फाइदा किसको हो रहा है, किसको को भी फाइदा नहीं हो रहा, सिर्फ नुक्सान हो टाहिए, चाहे वो साउंड पॉलीशन हो या रात कोई नीमど खराप कर्ने का, नीम रात की नी खराब करना हो या बच्चों का एक फियर लगा रहता है बच्चे नीचे खेलने गए हैं कुट्टे पीचे नहीं पड़ जाए बुजर्ग आदमी से बराबर चेले नहीं जाता वो खुद अपनी तकलीफ में होता है ये कुट्टे उसके पीचे पड़ जाते हैं थैली के निकालना पड़ेगी गाड़ी अचानक आगे कोई आ गया एकसिडेंट हो गया तो बेसिकली एक इनसानी जान खत्रे में है ये कुट्टों की वज़े से और मैंने कम्प्लेंड करने की कोशिश की थी लोगों से पूछा भी मैंने उन्होंने बताया हमने बहुत से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जैसा भी हो सके गवर्मेंट से रिक्वेस्ट करके एक एरिया बनाईए जहां पर आप सब ये गली के कुट्टों को ले जाके पालिए पोसी बढ़ा कीजिए उनके साथ रहिए टाइम स्पेंड कीजिए जैसा आप जो करना चाहते करिए म ये रात के पौने तीम बजे अगर ये कुट्टे इसी तरीके से भोकते रहे तो सुबा में छे बजे साथ बजे आट बजे जो ओफिस जाने वाला आदमी है वो क्या अपने नीम पूरी करेगा और क्या ओफिस का वर्क प्रेशर जहलेगा फिर वहां से आने के बाद शाम को घर का प्रेशर जहलो और रात को सोने भी नहीं मिल रहा और फिर आप बोल रहे हो कि अरे आजकल तो ऐसी डिटी की बीमारी बहुत आम हो गई है कैंसर बहुत आम हो गया है और वीकनेस लोगों में बढ़ गई है डिप्रेशन बढ़ गया है नर्वसनेस बढ़ गई है एक बात है जब पूरा दिन प्रेशर में कटेगा और रात की नीन भी बराबर नहीं मिलेगी तो फिर इनसान इसी बीमारियों का शिकार होगा और बेसिकली दूसरी बात में इंपोर्टन स्वाल है कि यह कुटों से क्या फाइदा हमें कोई फाइदा नहीं है सिवाए गंदगी एरिया में डबल करने के और कोई काम नहीं करते हैं बच्चों को डराने के बच्चों पर हमला करने का बूडों पर हमला करने के अलावा कोई दूसरा काम नहीं करते हैं जिसको देखो गली के कुट्टों की और जिससे डराव है यहां तक कि मैं आपको वीडियो में दिया आगे बोनट पर बैटके उसमें डेंड मार दिया दो कुत्तों की लड़ाई हुई और कुछ स्क्रेचिज लग गए अब फुजूल का पैसा गाड़ी वाले का भी जा रहा है वो डेंड बनाने में या वो इसको वापस से थोड़ा सा पेंड करने में ये सब चीजों का मतलब सिर्फ इनसान का लॉसी हो रहा है चाहिए किसी भी मजब का आदमी हो उसका लॉसी हो रहा है किसी का फाइदा नहीं हो रहा है कुत्ता मजब देखके नहीं काटता कुत्ता मजब देखके फीचे नहीं पड़ता ये गली की कुत्ते हैं इनका कोई फाइदा नहीं गली इस नहुँटी उसके साथ सुकुन से है सके जो इनसानों की कम्यूनिटी है उसके अंदर इन्होंने आतंग मशा के रखा एक गली के अंदर से आप गुजरो तो बारा बारा कुट्त निकलेंगे दस से बारा कुट्त तो हर गली में आलमोस्ट होंगे ही आपके सामने और फिर और भागर करती हमें चलीजा आज़िए लागरों करते हैं कुछिर बनाकी बनाने के सब्सक्राइब के बासी जा तकime नहीं आको तरहिए गर में बड़े बुजूर्ग हो आप आप आफिस चले जाते हो गाड़ी टाइम पर जो टाइम पर गाड़ी आती उस वक्त गाड़ी के अंदर कच्रा देने वाला कोई नहीं होता और दूसरी चीज यह भी है कि वो गाड़ी को कच्रा देने के लिए कुछ लोग खिड़कियो से पाँच-पाँच मौले से चार-चार मौले से गंदी थैलियां कच्रे की थैलियां 15-15 मिन जो इड़क रही है इयर भाड़ी को रही है जब वह गाड़ी मौला आय Unter यह जो आजकल आजीब सोसटी के अंदर बकेट बोलो उसमें डालके तो ये गंदगी एक अजीब चीज हो गई ये शहर के अंदर तो मैं मुंसिपल्टी से भी या किसी पार्टी वर्कर से भी जो ये चीजे के अंदर एक्सपर्ट हो उनको पताओ कि प्रोसीजर क्या है तो उनसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज आप ये जो तकलीफ लोग जहल रहे हैं बिना वजी की जो हमारी जिंदगीों में जबरदस्ती की आ गई है पहले ही इतनी तकलीफे लोग जहल रहे हैं बरदाश कर रहे हैं तो प्लीज आप जारा कुछ कीजिए ता कि ये कुट्ते जो हैं जो किसी को कोई फाइदा पहुचारे सिर्फ गंदगी को डबल कर रहे हैं हर एरिया के अंदर और लोग काट रहे हैं कुछ लोग गिर के जो है अपनी कमर की हड्डियां भी तूड गई है बुज़रों की बाकाइदा उनके पीचे पड़े वो भागने की कोशिश किये और उनके जो है तकलीफ वाले ज सुनते रहते हैं तो प्लीज आप एक जो है जागरूत सिटिजन की तरह प्लीज बिहेफ कीजिए और जो है इसका सॉल्यूशन लेके आई है थैंक यू सो मच और प्लीज सब्सक्राइब तो माइ चैनल फोर सोशल इशूज और लिटेस निव्स थैंक यू सो मच